कोई भी सब्ज़ी ना हो तो भी घर की चीज़ों से आप बिल्कुल टेस्टी और इजी क्विक नाश्ता बना सकते हैं। Welcome to pure cooking. इस वीडियो में हम देखेंगे कि टेस्टी नाश्ता बिल्कुल 15 मिनट में कैसे बनता है। ये बेसन की रेसिपी है, तो इसके लिए मैंने हाफ कप ऑयल गरम किया है। इसमें एक टीस्पून ज़ीरा, थोड़े से कड़ी पत्ते और टू टीस्पून मैंने green chillies chop करके ऐड किया है। सारी चीज़ें आपने चॉप करके रखनी है और जल्दी जल्दी ये बेसन बन जाएगा। इसे मैंने एक प्याज बड़े साइज़ की हो तो एक ऐड करें, अगर छोटी हो तो दो। इसे बिल्कुल रफली चॉप करके ऐड करना है, यानी कि बड़े बड़े पीसेस करने हैं आपको। और अच्छे से हम इसको फ्राई करेंगे, लेकिन प्याज का कलर हमें बिल्कुल चेंज होने नहीं देना है। तो जैसे कि मैंने बताया, ये बिल्कुल क्विक नाश्ता है और बिल्कुल घर की चीज़ों से आपको बन के तैयार हो जाएगा। तो देखिए कलर अब थोड़ा सा ही चेंज होने लगा है। हम हम इसमें half teaspoon ginger garlic paste add करेंगे, थोड़ा सा नमक टेस्ट के हिसाब से और हाफ टी स्पून turmeric powder, ताकि बेसन का बहुत ही अच्छा कलर आए। ये बेसन जो है हमारे घर में बहुत ही शौक से खाया जाता है। ये बेसन की एक अलग वैरायटी है। यूजुअली बेसन में टमाटर ऐड नहीं किए जाते, लेकिन मेरे घर में ऐड किए जाते हैं। बहुत ही टेस्टी लगता है ये बेसन। और देखिए मैंने Ginger garlic paste को अच्छे से भून लिया है। इसमें हम one teaspoon red chilli powder add करेंगे। और बहुत ही हेल्दी रेसिपी है क्योंकि इसमें ऑयल नहीं लगेगा बहुत ज़्यादा आपका। अब जैसे ही Ginger garlic paste और सारे मसाले भुन गए हैं, मैंने इसमें दो टमाटर चॉप करके ऐड किए, फाइनली चॉप्ड और बिल्कुल लाल लाल टमाटर हैं। अगर बड़े हो तो दो डालें, छोटे हो तो तीन। और अब हम इन टमाटरों को थोड़ा सा गला लेंगे। स्टोव की फ्लेम मैंने लो कर दी है। इधर साइड में मैंने हाफ कप बेसन लिया है। तो जब तक टमाटर गलते हैं हम बेसन को घोल लेते हैं। बेसन घोलने के लिए मैंने फोक का इस्तेमाल किया है क्योंकि बेसन में हमें बिल्कुल लम्स या गुठलियाँ नहीं चाहिए। अब आप देखेंगे कि जितनी देर में मैंने बेसन घोला है उतनी देर में टमाटर गल गए हैं। तो मैंने इसमें दो ग्लास पानी ऐड किया है क्योंकि ये पतला वाला बेसन है, यानी कि तरी वाला बेसन है। बिल्कुल ये सेमी सॉलिड कंसिस्टेंसी का बेसन है। यानी कि देखिए अब ये पानी में बॉयल आ गया है तो हम बेसन ऐड करेंगे। बेसन को मैंने घोल लेके रखा था जैसे कि आपने देखा, और बिल्कुल इसे हिलाते हुए ऐड करना है क्योंकि अगर आप हिलाएंगे नहीं तो बेसन की गुठलियाँ बन सकती हैं। और फुल फ्लेम पर एक पाँच मिनट के लिए हमें इसे पकाना है ताकि बेसन की कच्ची बू है जो वो ख़त्म हो जाए। तो आप देखेंगे कि 10 से 15 मिनट में आपका बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनकर तैयार हो जाएगा। इसके साथ में आप चाहें तो पूरी बनाएं, लेकिन मैंने हेल्दी वे में बनाया है तो मैंने इसके साथ में पराठा ही बनाया है। पाँच मिनट पकने के बाद में जैसे ही ये गाढ़ा होने लगेगा, स्टोव की फ्लेम कम कर देंगे और एक लो फ्लेम पर इसे पाँच मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे। देखिए ये ये पराठे की रेसिपी मैंने ऑलरेडी भुर्जी की रेसिपी में शेयर की है, तो उसका आई बटन में लिंक शेयर कर दूंगी अगर आप ये बनाना चाहें तो, स्क्वायर पराठा। अब आप देखेंगे थोड़ा सा ये गाढ़ा होने लगा है बेसन तो स्टोव की फ्लेम बंद कर देंगे, इसमें कोथमीर ऐड करेंगे और ये बिल्कुल गर्मा गर्म सर्व करेंगे क्योंकि ठंडा हो जाएगा तो इसका टेस्ट अच्छा नहीं लगेगा। तो बिल्कुल भाप इसकी आ रही है, इसी को मैंने साथ ही में गर्म कर दिया है। जैसे ही ये थोड़ा सा सेटल डाउन होगा तो अच्छे से गाढ़ा हो जाएगा। देखिए कितना गाढ़ा हो गया है अभी से। बहुत ही टेस्टी मज़ेदार नाश्ता तैयार होता है जस्ट फिफ्टीन मिनट में तो ज़रूर ट्राई कीजिए मेरी ये रेसिपी। और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़रूर एक लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए Pure Cooking channel को। ऐसे ही यूज़फुल वीडियोस के लिए ये नज़दीक से मैं आपको दिखा रही हूँ कितना टेस्टी लगा, लग रहा है हमारा बेसन। तो ज़रूर ट्राई कीजिए ये रेसिपी और अगर आप ट्राई कर रहे हैं तो इसकी एक पिक्चर मुझसे ज़रूर शेयर करें इंस्टाग्राम पे।